सुप्रभात, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे, मैं हूँ प्रीति सिंह और शुरुआत मुख्य समाचारों के साथ। ओडिशा विधानसभा चुनाव में बीजेडी की शानदार जीत के बाद लगातार पांचवीं बार मुख्यमंत्री बनेंगे नवीन पटनायक। शपथ ग्रहण समारोह आज, मुख्यमंत्री समेत 21 मंत्रियों में 10 नए चेहरे शामिल। अरुणाचल प्रदेश में बीजेपी नेता पेमा खांडू दूसरी बार मुख्यमंत्री पद की लेंगे शपथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण की तैयारियाँ जोरों पर। नई सरकार के गठन को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह के बीच चर्चा। बिम्स्टेक देशों ने की कल होने वाले समारोह में शामिल होने की पुष्टि। अमेरिका ने कहा, प्रधानमंत्री मोदी के साथ मिलकर काम करना रखेंगे जारी। कांग्रेस में नेतृत्व संकट गहराया, इस्तीफे पर अड़े राहुल गांधी को मनाने की कोशिशें जारी। प्रियंका समेत पार्टी नेताओं की राहुल से अध्यक्ष पद नहीं छोड़ने की अपील। गठबंधन सहयोगी डीएमके और आरजेडी की भी राहुल गांधी को अध्यक्ष पद पर बने रहने की सलाह। टीएमसी के दो विधायक और 50 पार्षदों के बीजेपी में शामिल होने के चंद घंटे बाद ममता बनर्जी ने कैबिनेट में किया फेरबदल। पूर्व वन मंत्री विनय बर्मन और पश्चिमी क्षेत्र विकास मंत्री शांतिराम महतो का छीना मंत्रालय, बने रहेंगे बिना विभाग के मंत्री। फेरबदल को ममता ने बताया रूटीन एक्सरसाइज। और उत्तर से लेकर दक्षिण भारत तक गर्मी का सितम। महाराष्ट्र के नागपुर में पारा साढ़े सैंतालीस डिग्री के पार। लू की चपेट में तेलंगाना, ओडिशा और बिहार के ज्यादातर इलाके। मध्य और उत्तर भारत के राज्यों में भी तापमान 40 डिग्री के पार। बीजू जनता दल के प्रमुख नवीन पटनायक आज सुबह साढ़े दस बजे लगातार पांचवीं बार ओडिशा के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ग्रहण करेंगे। राज्यपाल प्रोफेसर गणेशी लाल पटनायक को पद और गोपनीयता की उन्हें शपथ दिलाएँगे। इस मौके पर पटनायक मंत्रिमंडल के 21 सदस्यों के भी शपथ ग्रहण करने की उम्मीद की जा रही है। समारोह की तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। नवीन पटनायक के नए मंत्रिमंडल में परमानंद नायक, टुकुनी साहू, नवकिशोर दास, पद्मिनी ध्यान, रघुनंदन दास, दिव्य शंकर मिश्र, जगन्नाथ सड़ाका, ज्योति प्रकाश पाणिग्रही और तुषार कांति बेहरा के रूप में 10 नए चेहरे होंगे। वरिष्ठ विधायक और पूर्व मंत्री एस एन पात्रो को ओडिशा विधानसभा का नया अध्यक्ष नियुक्त किए जाने की भी संभावना है। वहीं प्रमिला मलिक को सरकार की मुख्य सचेतक नियुक्त किया जा सकता है। शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को बीजू जनता दल की तरफ से विशेष तौर पर आमंत्रण पत्र भेजा गया है। हालाँकि प्रधानमंत्री इस समारोह में भाग लेंगे या नहीं, ये स्पष्ट नहीं हो पाया है।
राजधानी भुवनेश्वर के प्रदर्शनी मैदान में आयोजित शपथ ग्रहण समारोह में 5000 लोगों के बैठने की व्यवस्था की गई है और इसकी तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। हाल में संपन्न हुई विधानसभा चुनाव में बीजू जनता दल ने एक सीटों में से 112 सीटें हासिल की हैं। पटनायक ने इससे पहले 2000, 2004, 2009 और 2014 में राजभवन में सादे तरीके से शपथ ग्रहण किया था और इस बार वो एडको एग्जीबिशन ग्राउंड में एक बड़े कार्यक्रम में शपथ लेंगे। वहीं अरुणाचल प्रदेश में बीजेपी नेता पेमा खांडू आज दूसरी बार मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे। शपथ ग्रहण समारोह राजधानी ईटानगर के दोरजी खांडू कन्वेंशन सेंटर में होगा। राज्यपाल ब्रिगेडियर सेवानिवृत्त बीडी मिश्र उन्हें पद और गोपनीयता की शपथ दिलाएँगे। इससे पहले बीजेपी के विधायक दल की बैठक हुई, जिसमें पेमा खांडू को सर्वसम्मति से विधायक दल का नेता चुना गया। नौवीं अरुणाचल प्रदेश विधानसभा का कार्यकाल पहली जून को पूरा हो रहा है। इससे पहले नई विधानसभा का गठन किया जाना है। साथ ही बीजेपी ने अरुणाचल प्रदेश की 60 विधानसभा सीटों में से पहली बार इकतालीस सीटों पर जीत हासिल की है। बिम्स्टेक देशों के सभी नेताओं ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दूसरे कार्यकाल के लिए 30 मई को आयोजित शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने की पुष्टि कर दी है। विदेश मंत्रालय के मुताबिक मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रवीण कुमार जगन्नाथ और किर्गिस्तान के राष्ट्रपति एस जीनबेकोव ने भी कार्यक्रम में शिरकत करने को लेकर अपनी सहमति दे दी है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रवीश कुमार ने कहा कि बांग्लादेश के राष्ट्रपति अब्दुल हामिद, श्रीलंका के राष्ट्रपति मैत्रीपाला सिरिसेना और नेपाल के प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली ने भी कार्यक्रम में हिस्सा लेने की पुष्टि की है। उन्होंने बताया कि म्यांमार के राष्ट्रपति you Win Myint और भूटान के प्रधानमंत्री लोटे शेरिंग ने भी इस बात की पुष्टि कर दी है कि वो इस कार्यक्रम में शिरकत करेंगे। वहीं थाईलैंड की ओर से विशेष दूत रिसाडा बुनरेग समारोह में अपने देश का प्रतिनिधित्व करेंगे। भारत ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण समारोह के लिए बिम्स्टेक देशों के नेताओं के साथ शंघाई सहयोग संगठन के वर्तमान अध्यक्ष और किर्गिस्तान के वर्तमान राष्ट्रपति जिनबेकोव और मॉरिशस के प्रधानमंत्री जगन्नाथ को भी आमंत्रित किया है। भारत के अलावा बिम्स्टेक में बांग्लादेश, म्यांमार, श्रीलंका, थाईलैंड, नेपाल और भूटान शामिल हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2014 में शपथ ग्रहण समारोह के लिए पाकिस्तान के तत्कालीन प्रधानमंत्री नवाज़ शरीफ समेत सभी सार्क नेताओं को आमंत्रित किया था।
बिम्स्टेक देशों के प्रमुखों को 30 मई को होने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में शामिल होने का न्यौता भेजा गया है और 2014 में भी जब पहली बार नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री बने थे तो सार्क देशों के प्रमुखों को आमंत्रित किया गया था।
बिम्स्टेक देशों के प्रमुखों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शपथ ग्रहण समारोह में आमंत्रित करना भारत की नेबरहुड फ़र्स्ट नीति को मजबूती से दिखाता है। ये भारत की तरफ़ से उन पड़ोसी देशों के साथ संबंध मज़बूत करने की पहल है, जो क्षेत्र में शांति चाहते हैं और आतंकवाद का समर्थन नहीं करते। इस समारोह में बांग्लादेश की ओर से वहाँ के राष्ट्रपति शामिल होंगे।
भारत में ये जो खुशी का वातावरण है, एक जश्न का माहौल है, सरकार पुनः जीत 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 कर आई है। इसलिए इस इस उत्सव में, इस इस सेलिब्रेशन में जो हमारे पड़ोसी देश हैं और जिनके साथ हमारी मित्रता है और जो मित्रता बढ़ाना चाहते हैं हमारे साथ, उनको हमारे इस इस जश्न में निमंत्रण दिया गया है।
शपथ ग्रहण समारोह में पाकिस्तान को न्योता नहीं भेजा गया है, क्योंकि पाकिस्तान भारत के खिलाफ आतंकवाद को बढ़ावा देता है। ये एक तरह से सार्क देशों से पाकिस्तान को अलग थलग रखने की नीति है।
पाकिस्तान को ऐसे निमंत्रण बुलाने से होता क्या है कि वो भारत पाकिस्तान संबंध हावी हो जाते हैं और बाकी संबंध, बाकी जो अतिथि होते हैं वो उन, उनके ऊपर कोई ध्यान ही नहीं जाता है, ना हमारे मीडिया का ना किसी और का, तो वो अच्छा नहीं होता है। इसलिए बेहतर है कि पाकिस्तान के साथ जो हमारे संबंध है उनको अलग रखा जाए, उनसे उनके साथ अलग बातचीत की जाए, जो भी करना है वो करें।
बिम्स्टेक के प्रमुखों की भारत में पहली बार बैठक 2016 में ब्रिक्स समिट के दौरान गोवा में हुई थी। भारत मेजबान देश था, इसलिए सभी प्रमुखों को न्योता भेजा गया था। उस समय भी पाकिस्तान को दरकिनार किया गया था। तभी से भारत के संबंध बिम्स्टेक समूह के देशों के साथ मज़बूत हैं। अखिलेश सुमन, Rajya Sabha TV.
और भारत अमेरिका का अहम सहयोगी देश है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की शानदार जीत के बाद ट्रंप प्रशासन ने भारत के साथ मिलकर काम करने की बात दोहराई है। अमेरिका के विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो भारत के साथ मिलकर काम करने की उन्होंने इच्छा जताई है। पॉम्पियो ने कहा कि भारत अमेरिका का बड़ा सहयोगी है और हम कई मुद्दों पर एक मज़बूत चर्चा के लिए तत्पर हैं। विदेश विभाग के प्रवक्ता मॉर्गन ऑर्टेगस ने कहा कि अमेरिका भारत में हाल ही में संपन्न हुए आम चुनाव की निष्पक्षता और अखंडता के लिए आश्वस्त था। अमेरिका के राष्ट्रपति ट्रंप ने भी नरेंद्र मोदी और एनडीए को जीत की बधाई दी है।
तो कल ये शपथ ग्रहण समारोह होना है। आइए ज़्यादा जानकारी के लिए अपने सहयोगी अखिलेश सुमन से फिलहाल हम बात करेंगे। अखिलेश, कल के शपथ ग्रहण समारोह को लेकर किस तरह की तैयारियां, और हमने देखा था पिछली बार जब नरेंद्र मोदी ने शपथ ली थी तो सार्क देशों के प्रमुख और इस बार बिम्स्टेक देशों के प्रमुख, किस तरह से भारत के लिए ये सहयोगी साबित होने वाला है?
देखिए, निश्चित तौर पे ये बहुत ही बड़ी तैयारी के साथ कल का शपथ ग्रहण समारोह होने वाला है और जो मुझे जानकारी है तकरीबन 6000 के करीब अतिथि रहेंगे इस शपथ ग्रहण समारोह में और 6000 के करीब अतिथि वहां रहेंगे जो जहां आप बताते हैं कि राष्ट्रपति भवन का फोर कोर्ट है, मतलब जिधर से राष्ट्रपति भवन आप देखते हैं दूर से, उसमें जो ऊंची सीढ़ियां बनी हुई है वहीं से वो शपथ ग्रहण समारोह देखा जा सकेगा, वहीं पे होगा वो। तो मैं जो राष्ट्रपति भवन के सूत्र बता रहे हैं, बता रहे हैं कि अभी तक का शपथ ग्रहण समारोह के मामले में सबसे बड़ा शपथ ग्रहण समारोह है जिसमें कि इतनी बड़ी संख्या में अतिथियों को बुलाया गया है, जिसमें कि आठ जो विदेशी मेहमान हैं जो हमारे बिम्स्टेक और इसके अलावा किर्गिस्तान और मॉरिशस के शासनाध्यक्ष हैं। इसके अलावा विभिन्न तबकों के, समाज के विभिन्न तबकों के महत्वपूर्ण लोगों को इसमें आमंत्रित किया गया है। सभी राज्यों के मुख्यमंत्री इसमें आमंत्रित हैं और इसके अलावा मीडिया तो आप जानते हैं कि देश विदेश की मीडिया रहेगी, लेकिन जो सबसे अहम बात है कि शाम करीब सात बजे ये शपथ ग्रहण समारोह होगा और आप समझ सकते हैं कि उसके बाद लोगों के खाने की भी व्यवस्था, हल्के नाश्ते की भी व्यवस्था है, जो हमारे डिग्निटरीज हैं उनके लिए भी राष्ट्रपति से मिलने का कार्यक्रम है। तो बड़े पैमाने पे, इतने बड़े पैमाने पे शपथ ग्रहण समारोह भारत में अभी नहीं हुआ है। हालांकि फोर कोर्ट पे पहले भी शपथ ग्रहण समारोह हुए हैं, लेकिन जो जो सबसे एक और खास बात बताई जा रही है इस शपथ ग्रहण समारोह की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी विदेश नीति को सीधे तौर पे प्राथमिकता के आधार पे इस शपथ ग्रहण समारोह से जोड़ दिया है। जिस तरीके से बिम्स्टेक के शासनाध्यक्षों को बुलाया गया है, इसके अलावा किर्गिस्तान, जो आप समझ रही है कि एससीओ का समिट होने वाला है अभी, और एससीओ समिट के पहले जो किर्गिस्तान में जहां एससीओ समिट होने वाला है उसके राष्ट्राध्यक्ष को बुलाया जाना, मतलब हम एससीओ को भी काफी सक्रियता से एससीओ में अपनी भूमिका निभाएंगे, इस बात का संकेत है।
हम्म
मॉरिशस जो है हमारा एक, जिसे कहते हैं कि एवरग्रीन फ्रेंड है पूरे उस इलाके में, और भारत वंशी लोग मॉरिशस में रहते हैं, तो यह भी एक विदेश नीति की प्राथमिकता दिखाता है कि किस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, जो भारतीय संस्कृति से जुड़े हुए लोग हैं, जो भारतीय भारत के विकास यात्रा के साथ जुड़कर आतंकवाद के खिलाफ सहयोग करने में तैयार हैं, और उसके अलावा जो हमारा मध्य एशिया और जो शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन है उसको तो उसको महत्व देकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी एक विदेश नीति का भी एक खाका खींच दिया है।
जी हम्म बिल्कुल। हम्म बिल्कुल
और जहां तक जानती है कि अभी जून में जब प्रधानमंत्री मिलेंगे डोनाल्ड ट्रंप से, अमेरिका के राष्ट्रपति से। उसके पहले अमेरिका के विदेश मंत्री पोम्पियो भी भारत आने वाले हैं, कुछ विशेष बातें होंगी। इसके अलावा आप जानते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप के अलावा अमेरिका के सभी जो प्रमुख अधिकारी और मंत्री हैं उन्होंने बधाई भी भेजा है।
जी।
तो एक तरह से क्या है कि शपथ ग्रहण समारोह न सिर्फ एशिया का बल्कि पूरे विश्व का ध्यान लगा हुआ है कि किस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दूसरी बार सत्ता में आए हैं।
जी।
अमेरिका ने तो यह भी कहा कि यह जो चुनाव हुआ है, इस चुनाव के सब तरह के फेयरनेस पे उनको विश्वास है।
बिल्कुल।
तो इस तरह के बयान के बाद लगता है कि भारत की दूसरी पारी, भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दूसरी पारी सक्रिय विदेश नीति के तौर पे शुरू होगी।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया अखिलेश इस जानकारी को हम तक पहुंचाने के लिए।
प्रीति।
फिलहाल आपका तो 30 मई को होने वाले शपथ ग्रहण समारोह से पहले कल बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात भी की। प्रधानमंत्री मोदी और अमित शाह की मुलाकात में किन मुद्दों पर बात हुई, इस बारे में आधिकारिक तौर पर तो कुछ नहीं कहा गया, लेकिन माना जा रहा है कि दोनों नेताओं ने दूसरी बार सरकार के गठन की बारीकियों पर चर्चा की है। माना जा रहा है कि नई मंत्रिपरिषद में पश्चिम बंगाल और तेलंगाना जैसे राज्यों में बीजेपी के अच्छे प्रदर्शन की झलक मिल सकती है और इन राज्यों से चुने गए सांसदों को मंत्री पद दिया जा सकता है। वहीं नीति आयोग नई सरकार के लिए आर्थिक एजेंडे पर काम कर रहा है। इसमें दीर्घकालिक सतत वृद्धि हासिल करने और निवेश को गति देना शामिल है। नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार ने Rajya Sabha TV संवाददाता नीलू व्यास के साथ हुई खास बातचीत में बात कही। इस दौरान उन्होंने आने वाली चुनौतियों से निपटने का भी जिक्र किया।
We are preparing that. We are well on, we are really focused on preparing a vision which is for 2047 and where, where we want uh, the economy, and we are trying to lay out uh, you know, the contours of what the size of the economy would be, uh, what's the sort of rate of growth that we require for that, and, and, and uh, you know, which are the sectors you know, which will grow and what will be our share in the world trade, etc., etc. So that's a, that's a, that's a um, project uh, that we are undertaking. You know that we did one for the strategy for New India at 75, you know, which is you know the economy for 9, 20, 2022. So that document is already ready. That's with the government. And there are several uh, suggestions, recommendations there already for this government to act upon. Uh, so, and, and uh, you, you talked about the challenges, and I think I did mention the challenge, which is that one of the biggest challenges is, uh, for example, for me, uh, apart from investment and agriculture that I mentioned, is to uh, tackle malnourishment in the country. You know, I mean, a very large percentage, of almost about 36% of our children are undernourished, and 50% of our women are anemic. And I think that's one very big challenge that Niti Aayog.
और नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार से हुई इस पूरी बातचीत को आप देख सकते हैं हमारे विशेष कार्यक्रम टू द पॉइंट में आज रात 10 बजे।
लोकसभा चुनाव में करारी शिकस्त के बाद कांग्रेस में नेतृत्व संकट गहरा गया है। इस्तीफे पर अड़े राहुल गांधी को मनाने की कोशिशें जारी हैं। प्रियंका समेत पार्टी नेताओं की राहुल से अध्यक्ष पद नहीं छोड़ने की अपील की गई है। वहीं गठबंधन सहयोगी डीएमके और आरजेडी ने भी राहुल गांधी को अध्यक्ष पद पर बने रहने की सलाह दी है। हालाँकि राहुल गांधी इस्तीफा देने के अपने रुख पर मंगलवार को भी कायम रहे। सहयोगी द्रमुक और पार्टी के कई वरिष्ठ नेताओं ने उनसे अपने निर्णय वापस लेने का आग्रह किया। इस बीच कांग्रेस में बैठकों और मुलाकातों का दौर भी जारी रहा। पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी ने राहुल गांधी से मुलाकात करके उनके रुख को लेकर उनके साथ विचार विमर्श किया। कई दूसरे नेता भी कल राहुल गांधी के आवास पहुँचे। इस बीच ये भी जानकारी सामने आई है कि आज कुछ प्रदेशों में कांग्रेस के कार्यकारिणी की बैठक है, जिनमें प्रस्ताव पारित करके राहुल गांधी से अपील की जा सकती है कि वो अध्यक्ष पद पर बने रहें। वहीं लोकसभा चुनाव में मिली हार के बाद कांग्रेस में इस्तीफों का दौर भी जारी है। एक के बाद एक पार्टी के कई प्रदेश अध्यक्षों ने पार्टी अध्यक्ष राहुल गांधी को अपने अपने इस्तीफों की पेशकश की है। पश्चिम बंगाल में तृणमूल कांग्रेस को बड़ा झटका देते हुए पार्टी के दो विधायक और 50 पार्षद कल बीजेपी में शामिल हो गए। दिल्ली बीजेपी मुख्यालय में बंगाल के बीजेपी प्रभारी कैलाश विजयवर्गीय ने इन सभी को पार्टी की सदस्यता दिलाई। टीएमसी के जिन दो विधायकों ने बीजेपी का दामन थामा है, उनमें मुकुल राय के बेटे शुभांशु राय और तुषार कांति भट्टाचार्य शामिल हैं। इनके अलावा सीपीएम के विधायक देवेंद्र राय ने बीजेपी की सदस्यता ली। इस मौके पर प्रेस कॉन्फ्रेंस को संबोधित करते हुए कैलाश विजयवर्गीय ने कहा कि पश्चिम बंगाल में टीएमसी के कुछ और विधायक बीजेपी में आने के इच्छुक हैं। वहीं दूसरी ओर बीजेपी नेता मुकुल रॉय ने बंगाल में बीजेपी नेताओं पर हो रहे हमलों को मुख्यमंत्री ममता बनर्जी की हताशा का परिणाम बताया।
हर महीने अलग अलग चरणों में ज्वाइनिंग का कार्यक्रम होगा। ये पहले चरण में तीन विधायक और पचास काउंसलर हैं। तीन नगर पालिकाओं पे हमारा कब्जा है। जिला पंचायत पे भी हमारा कब्जा होगा। और अब धीरे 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 करके ममता जी के आतंक से, ममता जी की तानाशाही से परेशान होकर जिन लोगों का टीएमसी में दम घुट रहा है, वो सारे लोग बीजेपी में आना चाहते हैं।
जो संस्कृति है, भारतीय जनता पार्टी जो कृष्टि है, ये हम लोग बर्दाश्त करने नहीं चाहता है। हम लोग खून का विश्वास नहीं करा है। देखिए, आप तो जानता है, चुनाव होने के बाद दो खून हुआ, उसके पहले हमारा अस्सी कार्यकर्ता खून हुआ। तो हम लोग खून का राजनीति विश्वास करते नहीं है। तो हम इस तरीके से बोल रहा है, ये हिंसा के लिए जो कोई दाई है तो तृणमूल ही दाई है। चंदन घोष तो भाजपा वर्कर है, तो बोल रहा है चंदन घोष हुआ है, सोंटू घोष हुआ है चाकदा में। तो ये दो खून जो हुआ ना, हिंसा तो बोल रहा है हम लोग कर रहा है, लेकिन हम लोग कर रहा नहीं है, जो कर रहा है वो तृणमूल ही कर रहा है और उसका साथ पुलिस है।
इस बीच मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने अपनी पार्टी की नाराजगी दूर करने के लिए कैबिनेट में फेरबदल का फैसला ले लिया। ममता बनर्जी ने कैबिनेट में हुए इस फेरबदल को चुनाव बाद होने वाली रूटीन एक्सरसाइज करार दिया है। परिवहन मंत्री शुभेंदु अधिकारी को सिंचाई मंत्रालय समेत दो और मंत्रालय की जिम्मेदारी सौंपी गई है। ब्रात्य बसु को वन विभाग का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। उनके पास पहले ही विज्ञान और प्रौद्योगिकी और बायोटेक्नोलॉजी विभाग है। दमकल विभाग मंत्री सुजीत बोस को वन विभाग का राज्य मंत्री बनाया गया है। जल संसाधन जांच और विकास मंत्री सोमेन महापात्र को पर्यावरण और प्रदूषण, लोक स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग का प्रभार सौंपा गया है। मलय घटक अब श्रम और कानून विभाग का जिम्मा संभालेंगे। लोकसभा चुनाव में टीएमसी को उत्तरी बंगाल और जंगल महल इलाके में सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है और ममता बनर्जी ने इस क्षेत्र से आने वाले दो मंत्रियों बिनॉय कृष्णा बर्मन और शांतिराम महतो से उनके मंत्रालय छीन लिए हैं। राज्यसभा की दो सीटों के लिए कल बीजेपी नेता कामाख्या प्रसाद तासा और असम गण परिषद के विजेंद्र प्रसाद वैश्य ने असम से राज्यसभा की दो सीटों के लिए नामांकन पत्र भरा। आखिरी दिन कल विपक्ष ने कोई उम्मीदवार नहीं उतारा है, इसलिए एनडीए के दोनों उम्मीदवारों का निर्विरोध चुना जाना तय है।
जो जिम्मेदारी दिया मैं उनको धन्यवाद ज्ञापन करता हूँ और चाहता हूँ कि भविष्य में आसाम के लिए काम करना है, अपना स्टेट के लिए काम करना है, अपना आदमी के लिए काम करना है, ये हम पूरा निभाएँगे निभाएँगे और राष्ट्र हित के लिए जो काम करने के लिए हम लोग को उत्साहित किया है और जो दायित्व निर्वाह किया है उसको हम पालन करेंगे।
असम से दो राज्यसभा सदस्यों, पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह और संतियुस कुजूर का कार्यकाल पूरा होने के कारण दो सीटें खाली हो रही हैं। इन दोनों सांसदों का कार्यकाल 14 जून को खत्म हो रहा है। राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू ने Rajya Sabha Television के लिए बनाई गई कंटेंट एडवाइजरी कमेटी का पुनर्गठन किया है, जिसमें राज्यसभा के 10 सदस्य शामिल हैं। इन 10 सदस्य समिति की अध्यक्षता राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश करेंगे। उपसभापति के अलावा समिति में जो अन्य सदस्य शामिल हैं उनमें doctor Vinay P Sahasrabuddhe, Oscar Fernandes. Rajya Sabha TV के लिए कंटेंट एडवाइजरी कमेटी का पुनर्गठन हुआ है। इनमें doctor Vinay P Sahasrabuddhe, Oscar Fernandes, professor Ramgopal Yadav, A Navneet Krishnan, Derek O'Brien, Achuthanandan Samant, साथ ही के के रागेश, के के रागेश, वंदना चौहान और स्वपन दास गुप्ता शामिल हैं। ये समिति Rajya Sabha TV से जुड़े मुद्दों पर अपने सुझाव देगी।
नवगठित लोकपाल ने अपने लोगो और मोटो के लिए प्रतियोगिता शुरू की है और इसके संबंध में आधिकारिक घोषणा की गई है और जनता से प्रविष्टियाँ मांगी गई हैं। लोगो यानी प्रतीक चिन्ह और मोटो यानी ध्येय वाक्य के लिए शुरू की गई प्रतियोगिता तेरह जून तक चलेगी। प्रतियोगिता में शामिल होने के लिए कोई भी व्यक्ति तय अवधि के भीतर अपनी प्रविष्टियाँ भेज सकता है। घोषणा के मुताबिक लोगो और मोटो आकर्षक होना चाहिए और चार से पाँच शब्द का ही होना चाहिए। ये हिंदी, अंग्रेजी या संस्कृत में भी हो सकता है। सभी प्रविष्टियों का मूल्यांकन लोकपाल की ओर से गठित एक चयन समिति करेगी और विजेता को पच्चीस हजार रुपए का नकद पुरस्कार दिया जाएगा। अधिकारियों के मुताबिक लोकपाल का ध्येय वाक्य के लिए अब तक एक हजार दो सौ उनतालीस और प्रतीक चिन्ह के लिए तीन सौ पैंसठ प्रविष्टियाँ मिल चुकी हैं। लोकपाल एक संवैधानिक निकाय है जिसका गठन लोकपाल और लोकायुक्त कानून 2013 के तहत किया गया है। लोकपाल का गठन कुछ खास श्रेणियों के नौकरशाहों और पदाधिकारियों के खिलाफ भ्रष्टाचार के आरोपों की जाँच के लिए किया गया है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 23 मार्च को लोकपाल के अध्यक्ष के रूप में न्यायमूर्ति पिनाकी चंद्र घोष को शपथ दिलाई थी। आरबीआई ने आम आदमी को राहत देते हुए रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट यानी आरटीजीएस के जरिए पैसे भेजने का समय डेढ़ घंटे बढ़ाकर शाम छह बजे तक कर दिया है। ये व्यवस्था एक जून से प्रभावी होगी। फिलहाल आरटीजीएस के जरिए शाम साढ़े चार बजे तक ही मनी ट्रांसफर की सुविधा है। आरटीजीएस सिस्टम के तहत मनी ट्रांसफर का काम तुरंत होता है। आरटीजीएस का उपयोग मुख्यतः बड़ी राशि के हस्तांतरण के लिए होता है। इसके तहत न्यूनतम दो लाख रुपए भेजे जा सकते हैं और अधिकतम राशि भेजने की कोई सीमा नहीं है। उत्तर प्रदेश के बाराबंकी में रामनगर थाना क्षेत्र में जहरीली शराब पीने से मरने वालों की तादाद बढ़कर चौदह हो गई है, जबकि चालीस से ज्यादा लोग बीमार हुए हैं। पुलिस ने तीन लोगों समेत शराब दुकानदार के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर ली है। सरकार ने इस मामले में उच्च स्तरीय जाँच के आदेश दिए हैं और 48 घंटे में रिपोर्ट सौंपने को कहा है। इस मामले में अब तक तीन लोग गिरफ्तार हुए हैं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने मरने वालों के प्रति गहरी संवेदना व्यक्त की है और दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई के आदेश दिए हैं। साथ ही मृतकों के परिजनों को दो दो लाख रुपए देने की घोषणा भी राज्य सरकार ने की है। बाराबंकी में जहरीली शराब से हुई मौतों के मामले में जिला प्रशासन के एक अधिकारी, पाँच पुलिस अधिकारी और तीन हेड कांस्टेबलों को तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। जम्मू कश्मीर के कुलगाम में सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ में सुरक्षा बलों ने एक आतंकी को मार गिराया। इलाके में आतंकी गतिविधियों के बारे में सूचना मिली थी, जिसके बाद सुरक्षा बलों ने घेराबंदी करके आतंकियों के खिलाफ ऑपरेशन शुरू किया। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग जिले में कल सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ हुई थी। इस दौरान आतंकी गुट हिजबुल के दो दहशतगर्द भी मारे गए थे।
बात खेलों की। टीम इंडिया ने आईसीसी विश्व कप के अपने दूसरे अभ्यास मैच में बांग्लादेश को पंचानवे रनों से हरा दिया। सोफिया गार्डन्स मैदान पर खेले गए इस मैच में टीम इंडिया ने महेंद्र सिंह धोनी के 113 रन और लोकेश राहुल के 108 रन की शतकीय पारियों के दम पर 50 ओवरों में सात विकेट खोकर तीन सौ उनसठ रनों का विशाल स्कोर खड़ा किया, जिसे बांग्लादेश हासिल नहीं कर पाया और उनतालीस दशमलव तीन ओवरों में दो सौ बासठ रनों पर पूरी टीम ढेर हो गई। वहीं वेस्टइंडीज ने भी आईसीसी विश्व कप के अपने दूसरे अभ्यास मैच में न्यूजीलैंड को इक्यानवे रनों से हरा दिया। फ्रेंच ओपन टेनिस टूर्नामेंट में रोहन बोपन्ना ने पहले दौर में अपने जोड़ीदार के साथ शानदार प्रदर्शन किया। वहीं आज भारतीय खिलाड़ी लिएंडर पेस, दिविज शरण और जीवन नेदुनचेझियांग अपने मुकाबले खेलेंगे। भारतीय टेनिस खिलाड़ी रोहन बोपन्ना ने रोमानिया के अपने जोड़ीदार मारियस कोपल के साथ पुरुष डबल्स के दूसरे दौर में जगह बनाई है। बोपन्ना और कोपल की जोड़ी ने राविन क्लासन और माइकल वीनस की जोड़ी को छह तीन सात छह से हराया। बात मौसम की, देश भर में भीषण गर्मी का प्रकोप जारी है। लगातार बढ़ती गर्मी ने लोगों का जीना मुहाल किया हुआ है। अलग अलग हिस्सों में गर्मी का पारा चढ़ता जा रहा है। महाराष्ट्र के नागपुर में कल तापमान सैंतालीस दशमलव पांच डिग्री दर्ज किया गया, जो 10 साल में दूसरा सबसे अधिक तापमान है। वहीं पिछले पैंसठ साल में पांचवी बार सबसे ज्यादा तापमान भी है। महाराष्ट्र के चंद्रपुर में कल सबसे गर्म दिन रहा। यहाँ तापमान सैंतालीस दशमलव आठ डिग्री दर्ज किया गया और ये सीजन का सबसे ज्यादा तापमान भी रहा। नागपुर और विदर्भ के कई जिलों में पिछले कुछ हफ्तों से लू चल रही है। ब्रह्मपुरी में छियालीस दशमलव नौ डिग्री, वर्धा में छियालीस दशमलव पांच डिग्री, गढ़चिरौली में छियालीस डिग्री समेत कई जिलों में पारा पैंतालीस के पार रहा। वहीं तेलंगाना में इकतीस मई तक लू का प्रकोप जारी रहने का अनुमान है। राज्य के आदिलाबाद जिले में कल अधिकतम छियालीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस तापमान दर्ज किया गया। राजधानी दिल्ली में अधिकतम तापमान इकतालीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान तेईस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। राजस्थान में बीकानेर में अधिकतम तापमान पैंतालीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। हरियाणा और पंजाब में भी भीषण गर्मी पड़ रही है। चौवालीस दशमलव पांच डिग्री सेल्सियस पारे के साथ नारनौल इन दोनों राज्यों में सबसे गर्म स्थान रहा। और इसी के साथ फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। और जाते जाते आपको छोड़ जाते हैं देश भर में अलग अलग हिस्सों में मौसम के हाल की जानकारी के साथ। नमस्कार।